भारतीय क्रिकेट टीम की मुख्य चयन समिति ने शुक्रवार को अगले महीने खेले जाने वाली विश्व टेस्ट चैंपियनशिप की फाइनल मैच और इंग्लैंड के खिलाफ होने वाली पाँच मैचों की टेस्ट सीरीज के लिए 21 सदस्य टीम का ऐलान किया है। 18 जून को भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेले जाने वाले पहले चैंपियनशिप की फाइनल मुकाबले के लिए भारतीय टीम के कई चोटिल खिलाड़ी फिट होकर वापस लौटे हैं। तो वही स्टैंड बाई में तीन युवा खिलाड़ियों को मौका मिला है, जिन्हें फिलहाल तो स्टैंड बाई पर रखा गया है, लेकिन खिलाड़ियों के आराम देने और चोटिल होने की स्थिति में इनका इस्तेमाल किया जा सकता है। आपको बता दें, बंगाल की रणजी ट्रॉफी के युवा बल्लेबाज और कप्तान रहे अभिमन्यु ईश्वरन का नाम इसमें शामिल है, जिनके चयन को लेकर पिछले तीन सालों से कयासों का दौर जारी था। विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के तहत भारत ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ अपनी पहली घरेलू सीरीज खेली थी और इसी सीरीज के साथ इस खिलाड़ी के भारतीय टेस्ट टीम में जगह बनाने की बात शुरू हो गई थी। हालाँकि चयनकर्ता उन्हें जगह देने में सफल नहीं हुए। आपको बता दूँ, भारतीय क्रिकेट टीम की दूसरी सौरव गांगुली के नाम से मशहूर अभिमन्यु ईश्वरन को टैलेंटेड खिलाड़ियों के में से एक है, जो कि घरेलू क्रिकेट में लगातार शानदार प्रदर्शन कर तीन सालों से चयनकर्ताओं के दरवाजे पर दस्तक दे रहे थे। अभिमन्यु दबाव की परिस्थिति को हैंडल कर अच्छी प्रदर्शन करने के लिए मशहूर है, जिसकी झलक उनकी रणजी डेब्यू के दौरान ही मिली थी। सीरीज की तीसरे ही मैच में जब उनकी टीम तीन रन पर दो विकेट खो दी थी, तब अभिमन्यु ने पचहत्तर रन की शानदार पारी खेलते हुए शानदार एक रन की साझेदारी की और सात साल बाद पहली बार बंगाल को सेमीफाइनल में पहुंचाने का काम किया। गौरतलब है कि भारतीय टीम के लिए पिछले कुछ सालों से मध्यक्रम में बल्लेबाजी थोड़ी समस्या का विषय बनी हुई है। ऐसे में अभिमन्यु ईश्वरन टीम की समस्याओं का जवाब हो सकते हैं, जो कि मध्यक्रम में आकर अच्छी पारियां खेल विश्व टेस्ट चैंपियनशिप की फाइनल में जीत दिला सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो भारतीय टीम का आठ सालों से आईसीसी ट्रॉफी जीतने की अधूरा सपना पूरा हो सकता है। फिलहाल के लिए बस इतना ही था। तमाम अपडेट्स और छोट जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल News Chatter को।